हाई एवरीवान वेलकम को माई चैनल ये देखिए दोनों बूट बनकर तयार हैं और बहुत ही सुन्दर ये बूट बने हैं और मैंने इनको जैंस के लिए बनाया है जिन लोगों को 9 नंबर का जूता आता है तो वो साइड मैंने इसमें बनाया है तो आप इसको लेडिज के के लिए भी बना सकते हो ये दिखिए बहुत सुन्दर ये बना है मैं हमेशा जो मैंने डिजाइन बनाया है तो मैंने गल्स और लेडिस के लिए या बच्चों के लिए वो डिजाइन बनाया है तो इस पार मैंने ये जैंस बूट बनाया है और इसमें मेरे पास में दो तरह कि उन थी तो एक मैंने नीचे सॉल बनाया था और एक उन से मैंने उपर की साइड इसको बनाया है बहुत सुंदर बना है बहुत जल्दी ये बन गए है डिजाइन ये देखे आप जिरूर बनाईए घर में और आप इसको लेडिस के लिए भी बना सकते हो गल्स के लिए बना सकते हो तो उसके लिए आप सॉल का जो साइज है तो आप सॉल के साइज से इसको बनाएंगे यानि कि जितना जूता आपके पैर में आता है सूज का नंबर लेके और फिर जब आप सॉल बनाएं तो आप उसको पाउं रखके उससे नाप सकते हो तब इसको आप बनाएं तो मैंने जब सॉल बनाया तो सॉल को मैंने पूरा यहां से लेके यहां तक मैंने इसको नापा है तो यहां से यहां तक हमने इसको नापना है उसी हिसाब से आप इसको बनाईए यानि कि अंगूठे से लेके पूरा एड़ी तक आपने आप लेना है और अगर थोड़ा इसको आप छोटा ही बनाएं क्योंकि यह वूल है तो वूल खुलता है तो बाद में यह धीला हो सकता है तो यह देखिए वीडियो को सबसे पहले लाइक करें उसके बाद में वीडियो देखें तब आप मुझे कमेंट करें आप इसको जरूर बनाएं और मुझे बताएं कि आपको यह डिजाइन कैसा लगा है और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सबस्क्राइब करके मेरे डाले हूट डिजाइन देख सकते हूँ जिसमें मैं सलाई और करुष्य के ही डिजाइन बताती हूँ और यह डिजाइन भी यहां का पाल की तरह से ही हमने इसको बनाया है आप मेरा चैनल सबस्क्राइब करके जो बैल आती है तो इसको भी आप प्रेस करें ताके आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे तो एक पास में करोश्या है तो यह मोटा वाला करोश्या है चार व California मैंने इसको यूज खिया है और मोटी उन से हमने इसको बनाया है तो आईये देखते हैं इसको हमने कैसे बनाना है और एक बात मुझे और आप से लोगों से बोलनी है काफी लोग मेरे जो बनाई हुए डिजाइन है उनको परसेज करना चाहते हैं तो अगर आप में कोई चाहे तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी आप वहाँ पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं तो यह देखिए आप इसको किसी भी साइज को आप महाँ पर साइज लिखे और आप और कर सकते हो तो आए हम पहले इसको बना लेते हैं इस डिजान को बनाने के लिए हमने यहाँ पर यह 25 चैन बनाई है पच्चिस चैन बनाने के बाद यह देखी हम 4 चैन यहाँ पर छोड़ेंगे एक दो तीन और यह चौती चैन के अंदर हमने डबल करोश्या बनाना है और तीन डबल करोश्या हम इसी के अंदर बनाएंगे एक दो तीन तीन दबल करोश्या हमने एक ही चैन के अंदर बनाए हैं अब हम यहाँ पर एकक चैन के अंदर एकक दबल करोश्या बनाएंगे हर एक चैन के अंदर हमने एकक दबल करोश्या बनाना है यह डबल उन है तो डबल उन कहीं कभी कभी यह क्रोश्य में नहीं आती है ऐसे करके हमने इसका कि डबल क्रोश्या हमने इसमें बनाना है कि डबल क्रोश्या हमने इसमें बना लिया है अब देखिए लाश्ट वादी चैन के अंदर हम साथ डबल क्रोश्या एक ही चैन में हमने बनाने हैं तो एक कि दो कि तीन कि चार कि पार कि चैन कि साथ साथ डबल क्रोश्या हमने इसमें बनाया है अब हम इसको इस साइड आएंगे इस साइड आके हमने फिर बीस डबल क्रोश्या यहां पर बनाना है कि देखिए एक कि दो कि तीन ऐसे करके हमने यह बीस डबल क्रोश्या इस साइड भी बनाने हैं यहां तक हमने इसमें बीस डबल क्रोश्या बना लिया है अब देखिए यहां पर हमने तीन डबल क्रोश्या बनाया था चार हम इसके अंदर फिर बनाएंगे इसी चैन के अंदर यह देखिए हम यहाँ पर 4 डबल क्रोशे में और बनाना है देखिए 1 2 3 4 4 डबल क्रोशे बनाया अब इस चैन के अंदर हम 1 स्लिट नोट से इसको बंद करेंगे और यहाँ पर हमने 3 चैन बनानी की बाद में हमने इसी चैन के अंदर यहां पर एक डबल करोश्या और बनाएंगे हम ऐसे करके इस चैन में हमने दो डबल करोश्या बनाया फिर यह अगली चैन है इसके अंदर भी हम दो ही डबल करोश्या बनाएंगे एक दो, फिर इस चैन के अंदर भी हम दो डबल करोश्या बनाएंगे, एक, देखिए, ओहो, एक, और एक और आएगा यहाँ पर, दो, यह देखिए, दो दो करके हमने इस चैन के अंदर डबल करोश्या बनाया है, हब हम अगली चैन के अंदर हमने एक अप हाफ डबल करोश्या यहाँ पर बनाएंगे, तीनों को मैंने एक साथ निकाल देना है, और यह हम दस हाफ डबल करोश्या हमने यहाँ पर बनाने है, ऐसे करके हम इसको बनाएंगे तो यह देखिए एक दो तीन जार पांच पांच छे साथ आठ नो दस 10 हाफ डवल करोश्या बनाया है अब हम यहाँ पर सिंगल करोश्या बनाएंगे ऐसे करके हमने यहाँ पर सिंगल करोश्या बनाना है ऐसे करके डिजाइन हमारा बनेगा यह सिंगल करोश्या हमने 10 बनाने हैं तो 10 चैन हम सिंगल करोश्या की बनाएंगे तो यहां तक हमने इसको बना लिया अब 9 डबल करुश्या हमने इस चैन के नदर बनाने हैं यानि कि एक चैन के नदर दो दो करके हाफ डबल करुश्या में यहां पर बनाएंगे देखिए एक और इसी के अंदर बनाएंगे दूसरी चैन के अंदर देखिए एक और एक दो फिर इस चैन के अंदर एक और एक दो फिर इस चैन के अंदर भी ऐसी बनाना है तो ऐसी करके हमने ये 9 यहाँ पर हाफ डबल करोश्या हम यहाँ पर बनाएंगे 9 चैन के अंदर ऐसी करके हमने इसको यहाँ पर बनाना है यहाँ से हमने इसको बनाया है एक, दो, तीन, चार, पांच यह हुआ छै यहाँ पर हो जाएगा 7 यहाँ पर हो जाएंगे एक चैन के अंदर दो बार देखे, 8 और इस चैन के अंदर भी दो बार तो 9 बार हमने इसको यहाँ से बनाया है अब फिर यहाँ पर हम सिंगल करोश्या बनाएंगे एक, दो, ठीक इसके सामने तक यहाँ तक हमने जहाँ तक हम इसको बना कर लाए थे यह हमने इस साइड भी इतने ही सिंगल करोश्या बनाने है जितने इस साइड बनाएंगे फिर ऐसे ही हाफ डवल करोश्या हम यहाँ पर बनाएंगे एक, दू, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस. दस, हाफ डबल करोश्य हमने यहाँ पर बना लिया है, अब जैसे हमने यहाँ पर, यह देखिए, डबल, एक, दो, तीन, तीन, चैन में, छे, हमने डबल करोश्य हमने यहाँ पर बनाना है, तो यह देखिए, एक, इस चैन के अंदर फिर एक बार और बनाएंगे, देखे, दो, फिर इस चैन के अंदर भी दो बार बनाएंगे, एक, और दो, फिर इस चैन के अंदर भी दो बार बनाएंगे, अब यहाँ पर हमने यह सिलिप नोट से इसको बंद कर देना है, तीन चैन बनाएंगे, हम यहाँ पर एक, दो, तीन, और इसी चैन के अंदर हमने एक बार और डबल करोश्या बनाना है, एक डबल करोश्या बनाएंगे, फिर इस चैन के अंदर हमने सिर्फ एक ही डबल करोश् बनाना है, एक और एक दो, फिर इस चैन के अंदर हमने एक बार बनाना है, फिर इस चैन के अंदर दो बार बनाना है, एक और एक दो, तो यह देखिए, दो-दो हमने चार बार बनाने हैं, तो दो यहाँ पर बनाएं, फिर दो, फिर यहाँ पर एक बनाएंगे, और इसके बाद अगली वारी चैन के अंदर हमने फिर दो बनाने है फिर इस चैन के अंदर हमने लाश बार दो बनाने है देखिए इसके अंदर भी हम दो बार इसको बना लेते हैं एक और एक दो ऐसे करके हम इसको बनाया है, अब हम यहाँ पर हाफ डबल करुश्या बनाएंगे, तीनों को एक साथ निकालना है ऐसे करके हम दस हाफ डबल करुश्या हम यहाँ पर बना लेते हैं, दस चन के नदर आख दस हाफ डबल करुश्या हमने यहाँ पर बना लिए हैं यहाँ तक, अब हमने यहाँ पर सिंगल करुश्या बनाने हैं बारा तो बारा सिंगल क्रोश्य हम यहापर बनाएं एक, दो, तीन, चार, पार, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा, बारा बारा सिंगल क्रोश्य हम इसमें यहाँ तक बनाया है, अब हमने यहाँ पर छे, एक के अंदर दो बार, फिर एक, फिर दो, फिर एक, फिर दो, ऐसे करके जो दो-दो करके हम बनाएंगे, उसको हमने छे बार बनाना है, और वो हम हाफ डबल क्रोश्य हमें बनाएंगे, यहाँ और एक फिर इसी चैन के अंदर दो, फिर एक हम इस चैन के अंदर बनाएंगे, सिंगल, फिर दूसरी चैन के अंदर दो बार, एक, दो, फिर इस चैन के अंदर एक बार, फिर इस चैन के अंदर दो बार, फिर एक, दो फिर एक बार फिर इस चैन के अंदर दो बार फिर यहाँ पर एक बार फिर इस चैन के अंदर दो बार तो इस देखिए इसको हमने यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच फिर इस चैन के और एक बार फिर लाष्ट वाली चैन llegar दो बार एक और एक दो अब बारा हमने यहाँ पर सिंगल करोश्या बनाने है देखे एक दो इसको मैं पूरा कड़ लेती अब दस हमने यहाँ पर हाफ डेवल करोश्या बनाने है तो एक दो तीन चार पांच छे अब देखिए यहाँ पर हमने एक डबल करोश्या दूसरी आली चैन के निदर दो डबल करोश्या एक और एक दो फिर इस चैन के निदर एक डबल करोश्या इस चैन के निदर दो बार डबल करोश्या एक और एक दो यहाँ पर एक डबल करोश्या एक डबल करोश्या तो इस चैन के निदर दो बार डबल करोश्या एक और एक दो चार बार हमारे पास में हो गया एक दो तीन और इसके निदर एक डबल करोश्या यहां पर लाश्ट में दो डबल करोश्या यह हुआ इसके अंदर चैन के अंदर डालेंगे और सिर्फ नौट से इसको यहां पर बंद कर देखेंगे यहां पर हमने तीन चैन बनानी एक दो तीन आसे अंदर हाफ डबल करोश्या यानिके दो बार फिर दो बार हम इस चैन में बनाएंगे मत देखिए स्नरी हाफ डबल करोश्या में यहां पर बनाना है तो हाफ डबल करोश्या में हम तीन zostaat निकाल देते हैं एक बार निकाला, एक बार और निकालेंगेंगे, दो, ज़ि के नदर भी दो बार, एक और एक, दो, फिर यहाँ पर भी इस चैन के नदर एक और यह को टो इसको हमने चारी बार यहहाँ पर बनाना है, तो देखेए एक, दो, तीन चाव अब हमने half डबल करोश्या इस रो में ऐसे ही करके बनाना है हर एक चैन के नंदर एकक बार हम इसको बनाते हुए जाएंगे ऐसे करके हमने इसको complete करना है 15 हमने इसमें half डबल करोश्या बनाने है और आगे 15 हमने single करोश्या बनाना है तो पंदरा हम यह बना लेंगे half डबल करोश्या यहां से हमने इसको गिनना है यहां तक हमने दो दो बनाया है फिर एक दो तीन चाथ पांच छे साथ आथ नो दस सुरी यहां तक हमने इसको यहां तक हमारे डबल है फिर आपने यहां से single इसको बनाया है यानिके एक अग डबल करोश्या तो इसको हम बना लेते हैं गिन देते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आथ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा 15 हाफ डबल करोश्या बना है अब हम 15 इसमें single करोश्या बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आथ नो अभी देखें पांच बारा हमने यहां पर हाफ डबल करोश्या बनाना है दो करके दो इसके अंदर डालेंगे हाफ डबल करोश्या फिर एक डालेंगे यहां पर एक हाफ डबल करोश्या फिर इस चैन के अंदर दो बार दो दो बार हमने पांच बार बनाना है तो देखिए दो फिर यहां पर वहां पर दो 2 prices करोशिय इसको 5 बार हमने यहाँ पर बनाना है तो यह वा एक बार 2 बार तीन बार 4 बार और एक हम यहाँ पर सिंगल रहाफ डबल करोशिय बनाएंगी इसके अनदरं में दो बार हाफ डबल करोशिय बनाना अब हम यहाँ पर सिंगल क्रोश्या हमने यहाँ पर बनाना है देखें पंद्रा बार यह रोव हमारी यहाँ पर कंप्लिट हो जाएगी पंद्रा बार हमने सिंगल बनाना है पंद्रा बार हमने डबल बनाना है यहाँ लाने के बाद हम इसको बंद कर देते हैं अभी लाश्ट देखिए एक बार बनाया फिर इसके अंदर भी दो बार ही बनाना है फिर इस चैन के अंदर भी दो बार बनाएंगे फिर इस चैन के अंदर भी दो बार बनाएंगे यहां पर हमने दागा कट कर देना है तो यह देखिए यहां पर हमने दागा कट कर देना है तो यह देखिए यहां पर हमने दोनों सॉल तयार कर लिए है आप भी इसमें डिजाइन कैसे बनाना है यह हम आपको बताते हैं तो आप भी दोनों सॉल बनाकर तयार कर लिए यह हमारे जो सूज होगा तो उसकी बैक साइड है यह इसमें हमने यहाँ पर साथ डबल करोश्या बनाया था तो ठीक इसका बीच आपने करना है यानि के तीन हम इस साइड छोड़ेंगी और तीन हमने इस साइड छोड़ देना है जो बीच वाला है तो इसके किनारे से देखिये ह में यहां पर यहार है ठीक किया पर हमने करोश्य डालना है और फरंट bên na साइब रहेगी तो यहीं से हमने उस्ता करोश्य डालना है इसको हम यहाँ और दो चैन हमने यहां पर बनाने हैं दो चैन बनाने की बाद में फिर हम इसके अंदर करुश्य डालेंगे और डबल करुश्य हमने इसमें बनाना है यहां पर हमने जो दो चैन हमारे पास में है यह वाड़ी बैक साइड की चैन के अंदर हम करोश्य डालेंगे इसको हमने डबल करोश्य यहां पर बनाएंगे देखिए एक 15 चैन के अंदर करोश्य डालना है हर एक चैन के अंदर करोश्य डालते हुए हमने डबल करोश्य बनाना है और पूरी रो हमने यहां से शुरू की है और पूरा इसको घुमा कर हम इस साइड से यहीं तक हमने लेकर आना है तो मैं यहाँ पर आने की बाद में आपको दिखाती हूँ कि यहाँ से हमने इसको कैसे बंद करना है तो जहाँ पर हमने इसमें हाफ डबल करोश्या बनाया है तो उस साइड से हम दोनों चैन ऐसे करके हमने इस दोनों चैन उठानी है देखे, दोनों चैनल में यहां से उठाएं ऐसे करके दो चैनल में यहां से उठाएं अकर आपने धागा डबल किया हुआ है तो आप इसमें ध्यान दें कोई धागा चुपना नहीं चाहिए और इसको हम ऐसे करके पूरी रो में यह कंप्लिट कर लेते हैं ओ? यह रो हमने कंप्लिट कर ली है यहां पर इसके इंदर जो हमने चैन बनाई है यहां पर करोशय डालेंगे और इसको हमने स्लिप नट से बंद कर देना है फिर हम यहां पर दो चैन बनाएंगे डो चैन बनानेanki बाद में आप देखिए ये वाली चैन हमने ऐसे करोश्य डालना है और इसको हम ऐसे करके बनाएं ये एक बार हमने फरंट साइड से करोश्य डालना है और एक साइड हमने एक बार हमने बैक साइड से यहां से हम करोश्य डालेंगे ये देखिए इसको हमने ऐसे करके फिर फरंट साइड से करोश्य डा रहे हैं और फिर back side से double crochet बनाएंगे फिर front side से double crochet बनाएंगे ऐसे करके हमने ये row complete करनी है इस row को भी हम complete कर लेते ह हैं यहां पर ये हमारी row complete होती है और ये back side हमारा जहां से हमने इसके शुरू किया था तो इसके अंदर हम यहां से करोशय डालेंगे और यहांपर यह हमने बनाया है अब यहां चैन के अंदर हम करोशय डालकर एक बार सिविक नौब बना देगे पिर हम ने यहाँ पर 2 chain बनानी है एक, दो, और इसके अंदर हम front में आगे से करूशया डालते हुए double crochet बनाएंगी, othis back side से हमने करूशया डालना है और देगी यहां से ऐसे करके, यह वाले double crochet हमने यहाँ पर लेना है और इसको हम, डबल करोश्य ही हमने यहाँ पर बना रहा है ऐसे करके हमने यह row complete हम इसको नहीं करेंगे यह हमारी front में जाकर design बनाना है हमने इसमें तो यह देखिए इसको हम ऐसे करके और front तक ले आते हैं एक बार back side से करोश्य डालना है इस बार बेक साइड से क्रोशे डालना है इसको हम बना लेते हैं और यह हमने यहाँ पर आने के बार में हमारा डिजाइंग इसमें बनाना है यह देखे यह रो हमने यहाँ तक बना ली है और यह हमारा बीच सेंटर है यहाँ से आप देख सकते हैं जो हमने डिजाइन बनाया है तो तीन इस साइड छोड़े हैं तीन इस साइड छोड़े हैं और यह वाला यहाँ से हमने इसको लेकर यह देखे यह यहाँ से ठीक यहाँ बनना है इसको अच्छे से आप देख ले हैं एक बार जो फ्रंट साइड की चैन हमने बनाई हुई है इसके अंदर हमने डिजाइन बनाना है इसमें हमने यहाँ पर मार्क लगा दिया है देखे यह मार्क आप देख सकते हो अब हम यह वाली फ्रंट का डबल करुश्या है फिर यह वाला बैक साइड है फिर यह फ्रंट वाला है तो अब हम इसके अंदर यह देखिए बैक साइड से यह वाला हम बना लेते हैं यह हमने बैक साइड से बनाया अब हम इसके अंदर यह वाला हमने उठाना है देखिए यहाँ पर इसको हम उठाएंगे और इसको हमने हाफ बनाना पना है जो बैक साइड वाला इसको lack है इसको मैं छोड़ देना है फिर यह वाला ज occupied का है इसको हमने मार्प लगाया है और अगले वाला हमने फ्रबंट वाला इंटाना है इसको भी हमने हाँ यहँ बनाना है चार स्टिच आप देख सकते हो मेरे पास में, उपर की साइट चार स्टिच हैं और अब हम चार की चार स्टिक एक साथ निकाल देते हैं आप देखिए ये वाला ये और ये इसको उने तीनों को एक साथ बनाया है तो यहाँ पर ऐसे बंद हो जाएगा करोशी के उपर धागा लपेटेंगे और हमने अब बैक साइड वाला यहाँ वाला करोश्या बनाना है फिर हम फरंट वाला बनाएंगे तो ये रोव हम करने कम्प्लीट करनी है आगले वाली रोव पर कैसे हमने इसको बनाना है ये मैं आपको दिखाते है ये रोव हमने कम्प्लीट कर ली है आप देखिए ये हमारी तीसरी रोष डिजाइन की आ गई है तो यहाँ पर आप इसको देखें ये फ्रंट वाली हमारा डवल करोश्या है और ये वाला हमने जो बैक साइड से हम उठाते हैं फिर ये फ्रंट वाला है तो इसको हमने उठ अठाना है और यहां पर जो तीन का हमने एक बनाया था एक हमने यहां से उठाना है और फिर एक हमने यह वाला उठाना है तो इन तीनों को हमने ऐसे करके यह डिजाइन हमारा ऐसे करके बनेगा यहां पर और यह जो पीछे वाली बैक साइड की डवल करोश्या हमारे पास इ तो एक बार हम इसको निकालेंगे, यह जो बैक साइड से आ रहा है, इसको हमने इसकिप करना है, इसको हमने ऐसी छोड़ना है, क्रोश्या पर धागल बेटेंगे, और यह देखिए, इसको जो तीन में हमने उठाना है, तो इसको हम यहां से उठाएंगे, कहां से, यहां पर ज को चुरिक हाम कंड़ा या पर में स्किप करना है और यहां मारे पास में यहां से यह यह उठाए यह उठा आपने एक बनाना है यह प्रिए बैक साइड वाने है ऐसे करके इस को यहां पर हमने इसको बना लिया है यह फ्रंट वाला हमने यहां से इठाके इसको बना रहा है ऐसे करके यह डिजाइन हमारा बने गार इसमें आपको दिखा देती हूं यह जो हमने बना लिया तो आप नज़्दीक से इसको देख सकते हो यह यहान हमने इसको बनाना है और एक दो तीन चार पांच छैसाथ आट नौ दस 11 घ्यारा रोने हमने इसकी यहां पर कर नहीं है तो ज्यारा रोर पर हम इसको ख़टा लेते हैं फिर हम आपको दिखाते हैं हर बार हमने इसको ऐसे ही करके यहां पर घटाना है अगली बार हमने यह वाला और यह वाला इस तीन का उन्हें एक बनाना है ऐसे करके अम इसको घटाते हुए उपर तक ले जाएंगे बना लेते हैं पिर हम आपको दिखाते हैं यह देखिए इसको हमने इतना बना दिया है प्कषी की बहुत ही सुद्दर इससे इसकी फिटिंग आई है अब आप यह देखए कि हमने इसको कितनी बात यहां आं से घटाया है इसको हम गिन लेते हैं ज्यारा बार ताइम हमने इसको घटाया है जो हम लेडिस बनाएंगे यह बच्चो का बनाएंगे तो उसको यह हमने यह डिजाइन बनाया है तो जो लेडिस का है उसको तक ऋक्राइट hor SP सेवन ताइम आपने घटाना है अब हम इसको यहाँ पर इसको अमने कैसे बंद करना है यह देखिए यहाँ पर आने के बार मेंद पहले हम इसको पीछे वाले जो वाली है हमारी उसको उसकी गार्थ कि इस बार हमने इसको skip नहीं करना है क्योंकि अब हमने यह बुनाई हमारी finish हो गई है यहाँ पर तो यह देखिए इसको हमने एक बार फिर जो हमने यह तीन बार में एक साथ घटाया था इसको हम पूरा एक साथ उठाएंगे और यहाँ पर हमने एक बार double crochet हम यहाँ पर फिर हम आगे वाला फ्रंट वाला double crochet बनाएंगे और ऐसा हमने दो रो हमने यह बनानी है तो यह दो रो मैं बना लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाते हूँ कि फाइनल हमने कैसे बनाना है फाइनल में एक रो हमारे पास में और आएगी तो इसको हम बना लेते हैं भारी हो ग तो इसलिए थोड़ा सा मुझे इठाने में है As far इसको हम कि दो रोमें यह बना लेते हम तो इसको हमने पुरा किनिस कर दिया है यहां इसके बाद में जहांता हमने इसको डिक्रीज किया था उसके बार हमने दो रो प्लेन बनाई हैं यहां पर बना दी है और फिर हम इसको यहां पर लेकर आ गए हैं यहां पर आ गई यह लोज हो गया है अब हमने इसको कि यहां से देखिया आप हम इसमें बॉर्डर बनाएंगे तो यह देखिए इसको हम यहाँ पर ऐसे करके निकालना है अब देखिए यह हमारे जो फ्रंट वाला हमने डबल क्रोश्य बनाया है ठीक इसके बीच में यहाँ पर क्रोश्य डालेंगे हम और एक रो हमने यहाँ पर ऐसे करके बनाएंगे तो यह हमारे बैक साइड वाला आ गया इहां पर करोश्य डालं यहां पर लेगक वाला आगया है इसके अंदर करोश्य डाल कर यहां मैं पर फिर यां से करोश्य डालना लाएंगे साइड है कि एंदर यहां से करोश्य एंदर कबने करोश्य ज boxer कर te कि यहां पर यहां से डालना है जम आप बनाएंगे तो आप इसको अच्छय से देख पाएंगे इसको मैं बना लेते हैं ऐसे करके हमने इसमें उपर से बॉडर बनाना है यह राउन हमने कम्प्लीट कर लिया है अब हम इसको यहाँ पर धागा मारे पास में है तो यह हम कट कर देते हैं इसको हम यहाँ पर सुनी से एग्जेस्ट कर देगी अब हम पहले दूसरा भी ऐसे ही बना लेते हैं फिर हम आपको दिखाते हैं जिन लोगों को नाइन नंबर का जूता आता है नौ नंबर का जूता आता है तो वो साइट